ये दारी कॉंग्रेस के सरकारल बदल बो साथियों 36 गड़ में बीते चार साल में जो कुछ हुआ इससे फिर सिद्ध हुआ है कि कॉंग्रेस के कोर कोर में करप्षन है करप्षन के बिना कॉंग्रेस सांस भी नहीं ले सकती करप्षन कॉंग्रेस की सबसे बड़ी विचारदारा है जब मैं कहता हूँ कि कॉंग्रेस करप्षन की कमिशन खोरी की गारंटी है तो कुछ लोग नाराज हो जाते हैं वे मोदी को भला बुरा कहना चुरू कर देते हैं इनकी नाराजी इस बात का प्रमाण है कि हमारी सरकार सही दिशा में आगे बढ़ रही है क्योंकि देश ने यही दाईत्व मुझे दिया है अर्श लिए जिनके दामन पर दागदार है वे आज एक साथ आने की कोशिश कर रहे हैं जो एक दूसरे को पानी पी पी कर कोशते थे वे आज साथ आने के बहाने खोजने लगे हैं उनको लगता है कि ऐसा करने से वे मोधी को डरा पाएंगे मोधी को डिगा पाएंगे देश के हर प्रस्टाचारी को एक बात कान खोल कर सुनने नी चाहिए वो वो अगर प्रस्टाचार की गारंटी है तो मोधी प्रस्टाचार पर कारवाई की गारंटी है जिसने गलत किया है वो बचेगा नहीं और ये कहने की हिम्मत मैं इसलिए घर रहा हूँ क्योंकि मेरे पास जो कुछ भी है वो आपका दिया हुआ है वो देश का दिया हुआ है ये लोग मेरे पीशे पढ़ेंगे मेरी कबर खोदने की दमकी दे देंके मेरे खिलाब साजी से रचेंगे लेकिन उने पता नहीं है जो डर जाए वो मोदी नहीं हो सकता साथियों कांग्रेस जितनी चाल चलने लेकिन 36 गड़ के लोगों को आगे ले जाने के संकल्प से मोदी पीछे नहीं हटेगा मोदी गरीब का बेटा है मैं जानता हूं कि गाउं को सडक से जोडने पर गरीब का कितना भला होता है इसलिए हमने कांग्रेस सरकार से दो गुने पैसे गाउं की सडकों को जोडने के लिए दिये जब गाउं गाउं तर सडक पहुँचेगी तो विकास भी तेजी से पहुँचेगा रोजगार भी तेजी से पहुँचेगा भाजपा सरकार आज कॉंग्रेस सरकार के मुकाबले नेशनल हाइवे पर रेलवे पर कई गुना जादा खर्च कर रही है जब कनेक्टिविटी बढ़ती है आना जाना आसान होता है तो गरीब का जीवन भी तो आसान होता है आपकी हर मुश्किल को कम करने के लिए भाजपाद दिन रात मेहनत कर रही है बीते नव वर्षों में नक्सलवात की समस्या से बहार निकालने के हमारे प्रयासों का नतीजा भी आज देश देख रहा है कुछ साल पहले तक देश में नक्सल प्रभावी जीलों की संख्या 126 के आसपास थी अब इनकी संख्या घटकर सत्तर के आसपास रह गई है भाई और भेनों अपने कुशासन और ब्रस्टाचार के दाग को कॉंग्रेस आप जूठी गारंटियों से छिपाने की कोशिश कर रही है आपको ऐसी जूठी गारंटियों से बहुत सतर्क और सावधान रहने की जरूरत है यह भाजपा है जो असली गारंटी देती है जो वाइदा करती है उसे पूरा करके भी दिखाती है आविश्मान भारत योजना के तहट 36 गड़ में 40 लाग गरीबों का मुप्त इलाज हुआ है यह भाजपा की असली गारंटी कोरोना के संकट कान में हमने 36 गड़ के लाखों परिवारों को मुप्त राशन दिया गरीब का चूला बुजने नहीं दिया और आज भी मुप्त राशन दिया जा रहा है यह भाजपा की असली गारंटी है PM फसल बिमा योजना से 36 गड़ के किसानों को साड़े छे हजार करोड रुपिय मिल चुके हैं उनके खाते में जमा हो चुके हैं यह है भाजपा की असली गारंटी PM किसान सम्मान निदी के 6,600 करोड रुपे से अधीग यहां के करीब 40 लाग किसानों को मिले हैं यह है भाजपा की असली गारंटी साथियों भाजपा गरीब की चिन्ता करने वाली पार्टी है गरीब का कल्यान करने वाली पार्टी है लेकिन कॉंग्रेस गरीब की सबसे बड़ी दुश्मन है भाजपा सरकार दिल्ली से जो योजना यहां शुरू करवाई उसमें भी यहां की कॉंग्रेस सरकार अडंगा लगा देती है प्रदान मंत्री ग्रामिन आवाज योजना इसका उदाहरन है केंद्र सरकार ने 36 गड़ में गरीबों के लिए 12 लाख गर बनाने की तैयारी की दी जब तक यहां भाजपा सरकार रही तब तक तेजी से गरीबों के गर बने लेकिन जैसे ही कॉंग्रेस सरकार आई गर बनाने की रप्तार पर रोक लग गई जब यहां भाजपा सरकार थी तो उसने हर साल यहां गरीबों के लिए दो लाख से जादा गर बनवाए अब कॉंग्रेस सरकार यहां एक सान में एक लाख गर भी नहीं बनवा रही है और पैसे दिल्ली से बेचते हैं आज यहां प्येम आवास योजना के लाखों गर वेट लिस्ट में हैं इंतजार के सुची में पड़े हैं आपके पडोसी राज्यों मद्द प्रदेश में गरीबों के लिए बन रहे हैं माराथ में गरीबों के लिए घर बन रहे हैं लेकिन 36 गर के गरीबों के लाखों गरों को यहां कॉंग्रेस ने रोक करके रखा है भाजपा ने हाँ गरीबों को पक्की छट के लिए मोर आवास, मोर अधिकार का अंदोलन किया है जहां जैसे ही भाजपा की सरकार बनेगी गरीब को घर देने का काम तेज किया जाएगा और मैं उन सभी गरीब परिवारों को कहना चाहता हूँ जो लोग जिनका पंजा आपके भाग्य को कुचल रहा है ये पंजा हडते ही जिन गरीबों के गर नहीं बने हैं ये मोदी गारंटी देता है वो गरीब का गर भी बन जाएगा साथियों यहां धान की खरीदी को लेकर भी जो खेल कॉंग्रेस सरकार खेल रही है वो भी आप लोगों के लिए जानना बहुत जरूरी है यहां की सरकार धान किसानों को गुम्रा करने में जुटी है जबकि केंद्र की भाजपा सरकार का प्रयास 36 गड़ के धान किसानों से जादा से जादा धान खरीदने का है यहां धान की जितनी सरकारी खरीद होती है उसका असी प्रतीसत से जादा भारत सरकार के हिस्से का होता है हमने ना जिर्फ धान पर MSP बढ़ाई है बलकि लाबारती किसानों की संक्या भी बढ़ाई है भाजपा सरकार के प्रयासों की वज़़े से आज 36 गड़ धान की खरीद मामले में बहुत आगे निकल चुका है पिछले नौ साल में भाजपा की केंदर सरकार ने 36 गड़ के धान किसानों को एक लाग करोड रुपिय से भी जादा दिये है एक लाग करोड से भी जादा इस साल भी यहां के धान किसानों को 22 हजार करोड रुपिय से जादा दिये गए है यह भाजपाई है जो यहां के किसानों की मेहनत को समझती है उनके लिए काम कर रही है जबकि कॉंग्रेस सिर्फ और सिरफ किसानों को दोखा दे रही है उनसे जूठ बोल रही है साथियों कॉंग्रेस ने जन जातिये समाज को हमेशा वोट बेंक के रूप में उप्योग किया है कॉंग्रेस ने जन जातिये समाज को हमेशा साधन और सुविदाओं से बंचित रखा चत्तिस गड़ में हमारे आदिवासी समाज के अनेक समुदाए अपने अधिकारों से बंचित थे भाजपा सरकार नहीं उन्हें जन जातियों की सुची में सामिल कर ये भाजपा सरकार है जिसने अलग आदिवासी कल्यान मंत्राले बनाया था ये भाजपा सरकार है जिसने आदिवासी बच्चों के लिए सैकडों नए एकलब्य मॉडल स्कूल खोले है ये भाजपा सरकार है जिसने आदिवासी किसानों के लिए हजारों बंदर केंदर खोले है साथ क्यों ऐसे जिले जहां जाना मुश्किल है उन्हें दुर्गम बता कर पिछड़ा बता कर कॉंग्रेज हाथ पर हाथ जर कर बैठ जाती है यहां च्छतिस गड में भी ऐसे कितने ही जिले हैं भाजपा सरकार ने ऐसे जिलों के विकास को अपनी प्रात्पिक्ता में रखा है हमने इने आकांची जिला एस्परेशनल डिस्टिक गोशित किया है आज इन जिलों में विकास की एक नई गाथा लिखी जा रही है बिजापूर हो सुकमा हो दंतेवाडा हो सभी आकांची जिले विकास के परामिटरस में अच्छा काम कर सके इसके लिए भारत सरकार बरपूर मदद कर रही है भाई और बैनों अभी कुछ दिन पहले ही सिकल सेल एनेमिया को लेकर एक बहुत बड़े अभियान के शुरुवात की गई इसके तहट देश को सिकल सेल बिमारी से मुक्त करने का लक्ष रखा गया है ये बिमारी सबसे अधीक हमारे जनजातिय समुदाय को प्रभावित करती रही है लेकिन कॉंग्रेस को कभी आदिवासी समाज की समस्या की आद नहीं आई अब जाकर इसमे आदिवासी समाज को मुक्त करने के लिए राश्टिय मिशन की शुरुवात हुई है अब सिकल सेल अनिमिया के मरीजों के लिए ब्लड ब्लेंक खोले जा रहे है बॉन मेरो ट्रांस्प्लांट की सुविदा बढ़ाई जा रही है हम देश भर में इसकी स्क्रीनिंग की सुविदा बढ़ा रहे हैं ताकि पीडी दर पीडी से फैलने से रोका जा सके भाई और बहनों कॉंग्रेस की सरकारों ने आदिवासी सेनानियों का भी हमेशा अपमान किया उपेक्षक बाजपा सरकार ने पहली बार भगवान बिरसा मुंडा के जन्म दिवस को जन जातिये गवराव दिवस गोशित किया है हम दूसरे आदिवासी सेनानियों के नाम देश भर में स्मारक मनवा रहे हैं राणी दुर्गावती के शौरियों को नमन करते हुए अनेक महतोपण सानों को उनका नाम दिया गया है भाजपा सरकार इस साल पांच अक्तुबर से एक साल पूरा राणी दुर्गावती की पांसोवी जन्ती पर बहुत बड़ा आयोजन पिकरने जा रही है ऐसे सेवाकारियों के कारण ही आज भाजपा आदी वाच्यों की पिछडों की दलीतों की गरीबों की पहली पसंद है ऐसे काम के कारण ही आज चतिस गड़ में भाजपा के पक्षमे माहोल बना हुआ है जन्ता ठान चुकी है कि इस बार के चुनाओं में कांग्रेश की ब्रस्ट सरकार को बाहर का रास्ता दिखाया जाएगा बदल बो बदल बो बदल बो ये दारी कांग्रेश के सरकार ला बदल बो एक बार फिर आप सभी का इतनी बड़ी संखा में यहां आने के लिए मैं आपका अभार व्यक्त करता हूँ मेरे साथ पुरे जोर चे बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की भारत माता की भारत भारत धन्यवाद पदलबो पदलबो एदारी कांग्रेस के सरकार ला पदलबो यहवान के साथ भारत मा के रतन बेटा माननिया प्रधान मंत्री जी के उद्बोधन के बाद मैं इस्तानिय सांसात अदर्निया सुरिल सोनी जी से आगरख करता हूँ कि सभी का आभार प्रदर्शन करें सभी दोलो हाद उठा कर बोलेगे नरेन मोटी जिन्दाबाद आज हम सब को खुशी है हम सब को गर्व है कि विश्व के सर्मान निनेता अपने देश के प्रधान मंत्री 36 गड़ की राजधानी राइपूर में हम सब को संभोधित किया बैं 36 गड़ वाशियों की ओर से करते हो